अकबर भाई ऐसा नरम गोश्त खाए तो क्या होता उस्ताद?
कल्ले सा लप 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 मार लेना, चीखा मार देना।
सही बोले बड़े भाई। तो आज हम भी बनाने वाले hari mirchi ka talawa gosht। पहले मटन को मसाला लगा के मैरिनेट कर लेंगे। सबसे पहले डालेंगे हरी मिर्ची, हल्दी, हस्बे ज़रूरत नमक, कच्ची पपई, यह है अदरक लहसुन, यह है दालचीनी और पिसे हुआ गरम मसाला जिसकी डिटेल कैप्शन में है। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लो और मैरिनेट होने के लिए थोड़ी देर रख दो। अब इसमें अपन डालेंगे तेल और थोड़ा पानी डाल के पकने के वास्ते इसको ढाँप के रख देंगे। अब इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से पका लेंगे क्योंकि इसका पूरा पानी सूख जाना चाहिए और गोश्त भी अच्छी तरीके से गल जाना चाहिए। तो इसके बाद अपन दूसरे मसाले ऐड करेंगे। अब डालेंगे अपन पिसे हुई काली मिर्ची, साबित हरी मिर्ची, कोतमीर, पुदीना, ये सब डालने के बाद एक और बार इसको अच्छा भून लेंगे जिससे इसकी खुशबू इसमें आ जाती है। अब आखिरी में इसमें आपको एक नींबू का जूस ऐड करना है, वो ऐड करके इसको एक और बार हिला लो। That's it, आपका गोश्त बनके तैयार है। तो ये था आपका hyderabadi hari mirchi ka talawa gosht। आपको ये रेसिपी कैसी दिखी कमेंट करके ज़रूर बताइए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दो और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर दो। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में।